दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में Gb whatsapp work नहीं कर रहा, आप Login करने का ट्राई करते हैं लेकिन Login नहीं होता है, आपने बहुत कोशिश कर लिया, आप हार चुके हैं, तो इस वीडियो को आज पूरा देख लेना। बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं, इस वीडियो को पूरा देख लेते हो तो मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि 100% आपका Gb whatsapp open हो जाएगा, वो भी पहले की तरह आपका सारा चैट्स वगैरह सब कुछ आपका वापस आ जाएगा। तो ये वाली प्रॉब्लम काफ़ी बंदे के साथ हो रही है, you need the official WhatsApp वाली प्रॉब्लम हो रही है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ 100% वर्किंग ट्रिक। तो इस वीडियो को पूरा देखना, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। सो गाइस, इस तरीके से आता है you need the official WhatsApp वाली प्रॉब्लम। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से WhatsApp मैसेंजर को इंस्टॉल करना, मतलब जो ऑफिशियल WhatsApp है उसको इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पे मैंने पहले से इंस्टॉल करके रखा हुआ है, तो मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप Gb whatsapp को ओपन कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको ऑफिशियल WhatsApp को इंस्टॉल कर लेना है और ऑफिशियल WhatsApp में उसी नंबर से Login कर लेना है जिस नंबर से आप Gb whatsapp चलाना चाहते हैं। ऑफिशियल WhatsApp में Login करने के बाद आपको क्या करना है, टेलीग्राम पे आ जाना है। टेलीग्राम को ओपन कर लेना है। टेलीग्राम ओपन करके यहाँ पे हमारे चैनल में आपको आ जाना है। Tech Neev सर्च करके भी यहाँ पे आ सकते हैं या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ऊपर देखेंगे एक मैसेज पिन किया गया है, उस पिन किए हुए मैसेज पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे 18 वर्जन वाला Gb whatsapp दिखाई देगा, उसको इंस्टॉल नहीं करना है, थोड़ा सा ऊपर आना है। थोड़ा सा ऊपर आएंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा Gb whatsapp pro भी 20.70, मतलब 20.70 वाला जो Gb whatsapp का फाइल यहाँ पे है, आपको उस फाइल पे क्लिक कर देना है। उस फाइल पे क्लिक करके यहाँ से डाउनलोड कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है। अपडेट पे क्लिक करेंगे तो आपका Gb whatsapp यहाँ पे इंस्टॉलिंग शुरू हो जाएगा, थोड़ा सा टाइम लेगा। फिर उसके बाद Gb whatsapp आप देख सकते हैं यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। Gb whatsapp install करने के बाद यहाँ से ओपन कर लेना है, सेटिंग वगैरह ठीक ठाक कर लेना है। फिर यहाँ पे आप देखोगे नीचे एग्री एंड कंटिन्यू है, तो एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे नंबर को एंटर नहीं करना है। यहाँ पे आप देखेंगे लिंक एज कॉम्पेनियन डिवाइस लिखा होगा, तो यहाँ पे आपको लिंक एज कॉम्पेनियन डिवाइस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। तो लिंक एज कॉम्पेनियन डिवाइस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्यूआर कोड आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, इस क्यूआर कोड का फ़ोटो क्लिक करना है। किसी का फ़ोन ले लेना और उस फ़ोन में कैमरा ओपन करके इस क्यूआर कोड का फ़ोटो ले लेना। फ़ोटो लेने के बाद आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे मिनिमाइज़ कर देना है Gb whatsapp को। मिनिमाइज़ करके यहाँ पे ऑफिशियल WhatsApp को ओपन करना है। ऑफिशियल WhatsApp को ओपन करके यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करके लिंक डिवाइस पे क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे लिंक और डिवाइस आ जाएगा, तो यहाँ पे लिंक और डिवाइस पे क्लिक करेंगे, यूज़ मोबाइल डेटा पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे कैमरा ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे कैमरे के सामने जिस भी फ़ोटो हमने लिया था जिस क्यूआर कोड का हमने फ़ोटो लिया था यहाँ पे क्यूआर कोड को सामने लाना है और स्कैन करना है। स्कैन करेंगे तो यहाँ पे Login होगा, लेकिन यहाँ पे Login नहीं हुआ, कुडंट Login लिख रहा है इस तरीके से, check your phone's internet connection. तो इस तरीके से काफ़ी सारे बंदे के साथ प्रॉब्लम हो रही है। तो यहाँ पे इस तरीके से होता है आपके साथ भी। तो अब इस वीडियो को ध्यान से देखना, आगे का जो स्टेप होगा बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप होगा, जिसको फॉलो करके आप लिंक डिवाइस वाली प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। तो यहाँ से बैक आना है, आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है, ये मेन स्टेप है, इसको ध्यान देना। तो प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पे सर्च आइकन पे क्लिक कर लेना। सर्च आइकन पे क्लिक करके यहाँ से लिखना पी और सीफन लिखना, P S I P H O N pro, P Psiphon pro या साइफन प्रो ऐप है, एक वी पी एन ऐप है। इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना। तो यहाँ पे पी सिफन प्रो ऐप को हम इंस्टॉल कर लेते हैं। तो यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, आगे का स्टेप आप वीडियो को ध्यान से देखना। तो यहाँ पे इस ऐप को अभी इंस्टॉल नहीं करेंगे, ये वी पी एन ऐप है, साइफन प्रो या साइफन प्रो कर सकते हैं। तो इसको ओपन नहीं करना है, बैक जाना है और फिर यहाँ पे जो प्ले स्टोर का प्रोफाइल होगा, प्ले स्टोर का प्रोफाइल पे हमें क्लिक करना है। प्ले स्टोर के प्रोफाइल पे क्लिक करना और फिर यहाँ पे देखोगे प्ले प्रोटेक्ट दिया है एक ऑप्शन, प्ले प्रोटेक्ट। तो प्ले प्रोटेक्ट पे आपको क्लिक करना है और फिर यहाँ पे देखोगे कॉर्नर में सेटिंग का आइकन है, तो सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से जो दो ऑप्शन इनेबल है इसको ऑफ करना है, यहाँ से टर्न ऑफ कर देना है। यहाँ से हमारा काम हो गया। अब यहाँ से बैक चलते हैं, बैक जाके आगे का स्टेप मैं आपको बताता हूँ। अब यहाँ से प्ले स्टोर से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आपके जो फ़ोन में सेटिंग का ऐप होता है, सेटिंग वाला ऐप, तो फ़ोन के सेटिंग वाले ऐप में आना है और यहाँ पे लोकेशन को ढूंढना है। आपके फ़ोन में कहीं भी हो सकता है, तो यहाँ पे फ़ोन वाले सेटिंग ऐप को ओपन करके लोकेशन को ऑफ़ कर देना है। लोकेशन को ऑफ़ कर देते हो तो यहाँ पे आपका काम कंप्लीट हो गया। अब यहाँ से बैक चलते हैं। बैक आने के बाद जो ऐप को हमने इंस्टॉल किया था, साइफन प्रो या सीफन प्रो ऐप को हमने इंस्टॉल किया यहाँ पे, तो इस ऐप को यहाँ पे अब ओपन कर लेते हैं। इस ऐप को ओपन करके मेन इम्पोर्टेंट चीज़ यहीं पे है, इसको अगर आप ध्यान से देख लिया तो आपका Gb whatsapp वर्क करेगा। तो इस तरीके से यस कर देना है और यहाँ पे ओके कर देना है, एक्सेप्ट कर देना है। और यहाँ पे देखोगे ऊपर होम स्टेटस ऑप्शन है, तो यहाँ पे ऑप्शंस पे आ जाना है। उसके बाद देखोगे यहाँ पे वीपीएन सेटिंग लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ पे वीपीएन सेटिंग्स पे क्लिक करना है। वीपीएन सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दूसरे नंबर पे बीच वाले ऑप्शन पे ओनली टनल सेलेक्टेड ऐप्स पे आपको क्लिक कर देना है। बीच वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हो और फिर यहाँ पे आपका नीचे देखोगे सेलेक्ट ऐप्स लिखा हुआ है, तो यहाँ पे सेलेक्ट ऐप पे क्लिक करना है।
सेलेक्ट ऐप पे क्लिक करके यहाँ से आपको gb whatsapp को ढूंढना है। नीचे जाओगे तो आपको gb whatsapp देखने को मिल जाएगा। अब gb whatsapp पे टिक कर देना है, फिर उसके बाद यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। फिर इसके बाद आपका काम यहाँ पे तमाम हो चुका है। अब यहाँ पे देखोगे नीचे स्टार्ट दिया हुआ है तो आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है, ओके कर देना है। अब यहाँ से वीपीएन हमारा स्टार्ट हो चुका है। अब gb whatsapp hundred percent work करेगा। तो यहाँ पे ये वीपीएन ऐप को स्टार्ट करके हमें मिनिमाइज करके बैक चले जाना है। बैक आने के बाद अब gb whatsapp को ओपन करना है। gb whatsapp को ओपन करके यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू पे फिर से क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हमें फ़ोन नंबर नहीं डालना है, यहाँ पे लिंक एज कॉम्पेनियन डिवाइस करना है। लिंक एज कॉम्पेनियन डिवाइस पे क्लिक करेंगे, फिर से क्यूआर कोड आ जाएगा। अब क्यूआर कोड का यहाँ से फिर से हमें एक फ़ोटो ले लेना है, इसका इसका फ़ोटो ले लेना है दूसरे फ़ोन में। अब यहाँ से बैक जाना है, मिनिमाइज करके ऑफिशियल WhatsApp में बैक जाना है। ऑफिशियल WhatsApp में जाने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, उसी तरीके से लिंक डिवाइस पे क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे लिंक और डिवाइस पे क्लिक करेंगे, यूज मोबाइल डेटा पे क्लिक करेंगे, कैमरा ओपन हो जाएगा। अब फिर उस क्यूआर कोड का जिसका फ़ोटो लिया था यहाँ पे कैमरे के सामने लाना है और फिर यहाँ पे जादू देखोगे आपका gb whatsapp यहाँ पे लिंक हो जाएगा। आप देख सकते हो एंड्रॉयड एंड्रॉयड थर्टीन यहाँ पे लिंक हो चुका है। अब यहाँ पे आपको मिनिमाइज करके जाना है gb whatsapp में। gb whatsapp को जैसे ही ओपन करेंगे तो आपका यहाँ पे चैट लोडिंग होगा, तो यहाँ पे आपको क्लियर कर देना है और फिर से gb whatsapp को ओपन करेंगे तो आपका सारा चैट जो भी जीबी जो, जो भी ऑफिशियल WhatsApp में चैट होगा आपका सारा का सारा चैट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हो, आप देख सकते हो इस तरीके से gb whatsapp open हो चुका है। तो इस, इस ट्रिक से आप gb whatsapp को ओपन कर सकते हो, gb whatsapp को चला सकते हो। तो बहुत ही मेहनत लगा है इस वीडियो को बनाने में। सो वीडियो को लाइक करना और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो तो सब्सक्राइब भी जरूर करना और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करना और कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट में मुझे बताना। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। Bye bye, take care.